हेलो बच्चों, आज हमारा टॉपिक है मोल प्रभाज या मोल अंश। तो हमारा कौन सा टॉपिक है? अ, मोल प्रभाज, मोल प्रभाज या इसे हम मोल अंश भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? मोल अंश भी कहते हैं। इंग्लिश में इसे हम लोग बोलते हैं मोल फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? मोल फ्रैक्शन। तो चलिए देखते हैं कि मोल प्रभाज और मोल अंश क्या होता है। <clears throat> जैसा कि आप जानते हैं कि एक, अ, मतलब एक सोल्यूशन होता है। क्या होता है? सोल्यूशन। तो सोल्यूशन में क्या होता है? सोल्यूशन में सॉल्यूट और प्लस सॉल्वेंट होते हैं। इन दोनों के मिलने से क्या बनता है? इन दोनों के मिलने से हम लोगों का सोल्यूशन बनता है। तो किसी विलयन में सॉल्यूट के मोलों की संख्या अर्थात विलेय के मोलों की संख्या या विलायक के मोलों की संख्या तथा विलयन के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को हम लोग क्या बोलते हैं? के अनुपात को हम लोग मोल प्रभाज कहते हैं। इतनी बात समझ में आई होगी कि सोल्यूशन में क्या होता है? सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट होता है। तो किसी विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या या विलायक के मोलों की संख्या तथा विलयन के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को क्या बोलते हैं? मोल प्रभाज कहते हैं। तो चलिए देखते हैं मोल प्रभाज या मोल अंश। तो परिभाषा लिख, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था वैसी परिभाषा है। तो इसमें लिख रखा है किसी विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या या विलायक के मोलों की संख्या तथा विलयन के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को उस विलयन का मोल प्रभाज या मोल अंश कहते हैं। ठीक है, तो मोल प्रभाज या मोल अंश कहते हैं। इसे हम लोग कैपिटल एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं? कैपिटल एक्स से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारी मोल अंश या मोल प्रभाज की परिभाषा हो गई। <clears throat> आगे देखते हैं मोल प्रभाज का जब हम, अब हमें क्या होगा, मोल प्रभाज का अगर हमें सूत्र देखना है तो मोल प्रभाज का सूत्र क्या हो जाएगा? मोल प्रभाज, मोल प्रभाज का फार्मूला क्या हो जाएगा? विलय के मोल, विलय के मोल, या आप कह सकते हो या विलायक के मोलों, विलायक के मोल, विलायक के मोल बटे विलयन के कुल मोल, विलयन के कुल मोल, विलयन के कुल मोल।
तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना आप, जो विलयन के कुल मोल होंगे वो किस किस के मोल होंगे, विलय प्लस विलायक के मोल होंगे, अर्थात सल्यूट प्लस सॉल्वेंट के मोलों की संख्या बराबर क्या होगी, विलयन के कुल मोल होंगे। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं, तो मोल प्रभाज या मोल अंश बराबर क्या हो जाएगा, विलय के मोलों की संख्या या विलायक के मोलों की संख्या बटे में क्या हो जाएगा, मतलब ये अनुपात में होता है तो विलयन के कुल मोलों की संख्या। तो ये हो गया किसी भी विलयन का मोल प्रभाज हो गया। क्या हो गया, किसी भी विलयन का मोल प्रभाज हो गया। अब इस आधार पर हम क्या कर सकते हैं, इस आधार पर विलय का मोल प्रभाज ज्ञात कर सकते हैं। तो विलय के मोलों की संख्या हो जाएगा बटे विलयन के कुल मोलों की संख्या। तो विलय का मोल प्रभाज की डिफिनीशन क्या बन जाएगी, किसी विलयन में उपस्थित विलय के मोलों की संख्या तथा विलयन के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को, को विलय का मोल प्रभाज कहते हैं। उसी प्रकार विलायक के मोल, मोल प्रभाज या मोल अंश बराबर क्या हो जाएगा, विलायक के मोलों की संख्या बटे विलयन के कुल मोलों की संख्या। जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि जो विलयन के कुल मोल होंगे वो विलयन प्लस विला, विलय प्लस विलायक के मोलों की संख्या होंगे। तो यहाँ से परिभाषा क्या बनेगी, किसी विलयन में उपस्थित विलायक के मोलों की संख्या तथा विलयन के कुल मोलों की संख्या के अनुपात को विलायक का मोल प्रभाज कहते हैं। ठीक है, विलायक का मोल प्रभाज कहते हैं। फिर देखो क्या है, अ, माना कोई एक विलयन है, माना कोई एक विलयन है, जिस उस विलयन में विलय के मोल हैं स्मॉल एन और विलायक के मोल हैं कैपिटल एन है। <clears throat> तो माना एक विलयन है जिसमें विलय के मोलों की संख्या स्मॉल एन और विलायक के मोलों की संख्या कैपिटल एन है। तो विलायक का, तो ये जो एक्स सल्यूट होगा, एक्स सल्यूट, ठीक है, तो विलय का मोल प्रभाज बराबर क्या हो जाएगा, small N upon small N plus capital N, जहाँ स्मॉल एन क्या है, विलय के मोलों की संख्या है, small N plus capital N क्या है, विलयन के मोलों की संख्या है। इसी प्रकार हमारा साल्वेंट का क्या हो जाएगा, इसी प्रकार हमारा साल्वेंट का हो जाएगा, साल्वेंट का हो जाएगा capital N upon small N plus capital N. तो यहाँ कैपिटल एन क्या है, विलायक के मोलों की संख्या है, small N plus capital N क्या होगा, ये हमारा होगा विलयन के कुल मोलों की संख्या। अब हम जानते हैं कि जो हमारा एन होता है, स्मॉल एन होता है, यानी मोलों की संख्या बराबर होता है भार बटे अणुभार। तो स्मॉल एन हमने विलय का लिया है तो यहाँ पर हो जाएगा विलय का भार बटे विलय का अणुभार, यानी कि स्मॉल एन बराबर small W upon small N M. और कैपिटल एन बराबर क्या हो जाएगा, विलायक का भार बटे विलायक का अणुभार। तो small N and capital N की वैल्यू अब जो ये हमने हमें समीकरण लिखी हैं, इनमें समीकरण में हम क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे। इन समीकरण में क्या कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। तो जो हमारा <clears throat> एक्स है, एक्स, एक्स सल्यूट है, एक्स सल्यूट है, इसके लिए क्या हो जाएगा, small W upon small M upon small W upon small N M plus capital W upon capital M. ये तो हमारा हो गया सल्यूट के लिए, ठीक है। किसके लिए होगा, सल्यूट के लिए। अब हम अगर एक्स सॉल्वेंट के लिए देखते हैं, किसके लिए, सॉल्वेंट के लिए देखते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, capital W upon capital M upon small W upon small M plus capital W upon capital M. ये हमारा हो गया सॉल्वेंट के लिए। तो ये हमारा टॉपिक था मोल प्रभाज या मोल अंश। तो ये आशा है कि आप लोगों को पसंद आया होगा। अब हम अगला टॉपिक देखते हैं। तो ये तो टॉपिक हमारा था मोल प्रभाज या मोल अंश। अब अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं परासरण। कौन सा टॉपिक देखते हैं, परासरण देखते हैं। परासरण को इंग्लिश में बोलते हैं ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं बच्चों, ऑस्मोसिस कहते हैं। तो ऑस्मोसिस को रीड करने से पहले एक टर्म आता है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। कौन सा टर्म आता है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन टर्म आता है। Semi permeable membrane, semi membrane, ठीक। तो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन मतलब अर्धपारगम्य झिल्ली। अर्धपारगम्य हमें झिल्ली पढ़ना है, ठीक है। मतलब परासरण को रीड करने से पहले हमें क्या पढ़ना है, अर्धपारगम्य। टॉपिक तो हमारा अर्ध पर, मतलब परासरण है, लेकिन इसमें हमें क्या पढ़ना है, पहले सेमी परमेबल मेम्ब्रेन पढ़ना है। तो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या होती हैं, ऐसी झिल्लियाँ जो क्या करें, ऐसी झिल्लियाँ जो विलायक, जो क्या करें, विलायक के अणुओं को आने जाने दें, ठीक है, विलायक के अणुओं को आने जाने दें और विलय के अणुओं को आर पार ना होने दें, ठीक है, विलय के अणुओं को आर पार ना होने दें, मतलब आने जाने ना दें। तो वे झिल्लियाँ जो बिला, जो विलयन में उपस्थित विलायक के अणुओं को आर पार कर देती हैं और <clears throat> विलय के अणुओं को आर पार होने से रोकती हैं, उन्हें हम लोग सेमी परमेबल मेम्ब्रेन अर्थात अर्धपारगम्य झिल्ली कहते हैं। तो अर्धपारगम्य झिल्ली जो होती है वो दो टाइप की हो सकती हैं, ठीक है, यानी कि दो प्रकार की होती हैं। एक तो होती है नेचुरल अर्थात कह सकते हो प्राकृतिक, और एक होती है मैन मेड अर्थात आर्टिफिशियल। कैसी होती हैं, आर्टिफिशियल होती हैं, ठीक है। इन्हें वैज्ञानिकों के द्वारा अर्थात इन्हें मैन मेड भी हम कह सकते हैं। तो जो नेचुरल है, नेचुरल का मतलब है जो प्रकृति ने दी है, ठीक है। तो नेचुरल में आपकी क्या आ जाएगी, जैसे अंडे की झिल्ली आ जाएगी, ठीक है, तो आप लिख लें। और तो पहले आप लिखें सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की परिभाषा क्या होगी। वे झिल्लियाँ जो विलायक के अणुओं को आर पार कर देती हैं लेकिन विलयन, विलयन के विलय के अणुओं को आर पार जाने से रोकती हैं, उन्हें अर्धपारगम्य झिल्ली कहते हैं। और ये झिल्लियाँ दो प्रकार की होती हैं, नेचुरल एंड आर्टिफिशियल। तो नेचुरल झिल्लियाँ वे जो प्रकृति के द्वारा तैयार की गई, अर्थात प्रकृति ने बनाई यानी प्रकृति ने दी, उन्हें हम नेचुरल झिल्लियाँ कहते हैं। जैसे आपकी अंडे की झिल्ली हो सकती है, बकरे का आमाशय हो सकता है, किशमिश एंड आप कह सकते हो किशमिश और अंगूर की केस की झिल्ली हो सकती है। तो ये चार झिल्लियाँ जो हैं हमने आपको बताई, ये नेचुरल हैं। आर्टिफिशियल जैसे आप कह सकते हो कॉपर फेरोसाइनाइड की झिल्ली है, कॉपर फेरोसाइनाइड की झिल्ली है, जिसे एक वैज्ञानिक थे ड्रॉप जी, कौन से वैज्ञानिक थे? ड्रॉप वैज्ञानिक थे, ठीक है। कौन से वैज्ञानिक थे? ड्रॉप नामक वैज्ञानिक ने आर्टिफिशियल तरीके से, मतलब प्रयोगशाला में, ठीक है, प्रयोगशाला में कॉपर फेरोसाइनाइड की झिल्ली बनाई थी, जो कि एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन थी और जो कि आर्टिफिशियल थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग परासरण अपना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। परासरण क्या होता है, यानी परासरण को इंग्लिश में भी हमने बताया था ऑस्मोसिस कहते हैं। इसमें क्या होता है, जब दो अलग-अलग सांद्रता वाले विलयनों को अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक किया जाता है, ठीक है। जब दो अलग-अलग सांद्रता वाले विलयन को, मतलब ऐसे दो विलयन जिनकी सांद्रता कैसी है, अलग-अलग है, तो कम सांद्रता वाले विलयन अर्थात जिसकी, जिस विलयन की सांद्रता कम होगी अर्थात वो कैसा विलयन होगा, तनु विलयन होगा, से अधिक सांद्रता वाले विलयन, और जिस विलयन की सांद्रता अधिक होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, सांद्र विलयन कहते हैं। की और, की और क्या होता है, की और विलायक के जो अणु होते हैं, ठीक है, विलायक के जो अणु होते हैं वो जाने लगते हैं, ठीक है, विलायक के अणु जाने लगते हैं। तो यानी कि जब दो अलग-अलग सांद्रता वाले विलयनों को अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक किया जाता है तो कम सांद्रता वाले विलयन से अर्थात तनु विलयन से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर अर्थात सांद्र विलयन की ओर विलायक के अणुओं का जाना ही क्या कहलाएगा, परासरण कहलाता है। अर्थात आप ऐसे कह सकते हैं तनु विलयन से सांद्र विलयन की ओर, सांद्र विलयन की और विलायक के अणुओं का जाना परासरण कहलाता है। तो ये हमारी परासरण की परिभाषा। अब ये क्रिया जो है परासरण की तब तक चलती रहेगी जब तक कि दोनों विलयनों की सांद्रताएँ बराबर ना हो जाएं, अर्थात उनके बीच एक साम्य स्थापित ना हो जाए। चलिए इसे एक डायग्राम से समझते हैं। मान लिया एक हमने एक बीकर ले लिया, क्या ले लिया, बीकर ले लिया, और ये जो है <clears throat> बीच में सेपरेट बॉल, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन कहेंगे, अर्थात अर्धपारगम्य, अर्धपारगम्य झिल्ली कहेंगे। क्या कहेंगे? अर्धपारगम्य झिल्ली कहेंगे। और इस बीकर में हमने दो विलयन लिए, एक विलयन ए है, दूसरा विलयन बी है। जो विलयन आपका ए है वो डाइल्यूट सोल्यूशन है, अर्थात आप कह सकते हैं वो तनु विलयन है, अर्थात कम सांद्रता वाला है। कैसा है बेटा? कम सांद्रता वाला है। और दूसरी तरफ कैसा है? कांग विलयन है, अर्थात सांद्र विलयन है, सांद्र विलयन है तो इसकी सांद्रता कैसी होगी? अधिक होगी। तो परिभाषा के अकॉर्डिंग आपको क्या बताया गया कि कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर, तो इस वाले विलयन से यानी विलयन ए से विलयन बी की ओर क्या होगा? विलायक के अणु ट्रांसफर होने लगेंगे। विलायक के अणु क्या होने लगेंगे? ट्रांसफर होने लगेंगे। और ये क्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक इन दोनों विलयनों की सांद्रता बराबर ना हो जाए। ये विलयन तन था, अर्थात इसमें विलायक की मात्रा विलेय की अपेक्षा ज़्यादा थी, तो इससे विलायक की मात्रा कहाँ जा रही है? इस वाले विलयन में आ रही है। ये विलयन सांद्र था, क्यों? क्योंकि इसमें विलेय की मात्रा विलायक की मात्रा से ज़्यादा थी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? विलेय बढ़ रहा है और यहाँ पर विलेय, यहाँ पर विलेय विलायक बढ़ रहा है, यहाँ पर विलायक घट रहा है। तो ये मतलब ये क्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि दोनों विलयनों की सांद्रता बराबर ना हो जाए। तो यहाँ से क्या हो रहा है? कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर विलयन के अणु ट्रांस विलायक के जो अणु होते हैं वो ट्रांसफर हो जाते हैं। ये हमारा है, इसे ही हम परासरण कहते हैं। अब परासरण के हम प्रकार देखते हैं। तो परासरण जो होता है वो हमारा दो टाइप का होता है, एक तो होता है अंतःपरासरण और दूसरा होता है हमारा बाह्य परासरण। तो चलिए हम अंतःपरासरण देखते हैं। अंतःपरासरण को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं एंडोस्मोसिस। एंडोऑस्मोसिस क्या बोलेंगे? एंडोऑस्मोसिस कहते हैं। अब एंडोस्मोसिस मतलब परासरण तो आप समझ चुके हैं, परासरण क्या होता है, मतलब परासरण में कम से सांद्र विलयन की ओर विलायक के अणु जाते हैं। जब परासरण की क्रिया अंदर की ओर हो, अंदर की ओर का मतलब यहाँ पर है किसी पदार्थ में जब परासरण होगा, किसी पदार्थ में जब परासरण होगा तो उसमें विलायक के अणु अगर अंदर प्रवेश कर रहे हैं, अतः परासरण उसे अंतः परासरण कहते हैं। मतलब जब परासरण की क्रिया अंदर की ओर होती है तो उसे अंतः परासरण कहते हैं। मतलब इसका ये हुआ, जब परासरण की क्रिया <clears throat> किसी पदार्थ में, किसी पदार्थ में अंदर की ओर हो जाए, मतलब किसी पदार्थ में विलायक के अणु अंदर प्रवेश कर जाए तो उसे हम लोग अंतः परासरण कहते हैं। इसे एक हम उदाहरण से समझते हैं। जब हम किसी, जब हम क्या लेते हैं, जल से भरे किसी पात्र में कुछ किशमिश डालते हैं। क्या डालते हैं बेटा? किशमिश डालते हैं। तो कुछ समय बाद किशमिश जो होती है वो फूल जाती है, ठीक है। तो जब हम जल से भरे किसी पात्र में किस कुछ किशमिश डालते हैं तो कुछ समय बाद किशमिश फूल जाती है। अब इसका रीजन क्या है फूलने का? तो आपने देखा होगा बेटा कि जो किशमिश होती है इसे आपने चीर फाड़ कर देखा होगा, तो किशमिश के अंदर भी एक तरल पदार्थ भरा होता है और वो मतलब तरल पदार्थ कैसा होता है, थोड़ा थोड़ा चिपचिपा होता है। अर्थात आप कह सकते हैं कि जल की अपेक्षा उसकी सांद्रता ज़्यादा होती है, जल की अपेक्षा उसकी सांद्रता ज़्यादा होती है। तो देखो यहाँ लिख रखा है कि क्योंकि किशमिश के अंदर भरे तरल पदार्थ, जो तरल पदार्थ भरा है की सांद्रता जल से अधिक होती है, इसीलिए जल के अणु जो होंगे वो किशमिश के अंदर से किशमिश के अंदर प्रवेश कर जाएँगे। क्यों अंदर प्रवेश कर जाएँगे? क्योंकि पात्र में जल है, पात्र में क्या है? जल है। तो किशमिश के अंदर एक तरल पदार्थ है, उसकी सांद्रता ज़्यादा है, तो जल की सांद्रता कम है, तो विलायक यानी जल के अणु जो होंगे किशमिश के अंदर प्रवेश कर जाएँगे और जिसके फलस्वरूप क्या होगा, किशमिश फूल जाएगी। इसे एक डायग्राम की सहायता से समझते हैं हम लोग। जैसे हमने एक पात्र लिया, पात्र में क्या है, जल डाल रखा है, इसमें हमने किशमिश के किस, कुछ किशमिश डाल रखी हैं। तो जैसा कि अभी आपको बताया गया, किशमिश के अंदर भी एक तरल पदार्थ भरा होता है और उसके अंदर जो तरल पदार्थ है उसकी सांद्रता इस पात्र में भरे जल की अपेक्षा ज़्यादा होती है, तो कम से ज़्यादा होती है, यानी कि पात्र में जल है उसकी सांद्रता कम है किसकी अपेक्षा, किशमिश के अंदर भरे तरल पदार्थ की अपेक्षा या तरल पदार्थ या द्रव पदार्थ की अपेक्षा। तो जल के जो अणु होंगे वो किशमिश के अंदर प्रवेश कर जाएँगे, अर्थात अंतःपरासरण होगा, जिसके फलस्वरूप क्या होगी, किशमिश फूल जाएगी। तो ये कारण होता है हमारा अंतःपरासरण का। अब हम देखते हैं दूसरा हमारा है बाह्य परासरण, और बाह्य परासरण को हम लोग क्या बोलते हैं, बाह्य परासरण को हम लोग एक्स ऑस्मोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं, एक्स ऑस्मोसिस कहते हैं। जब परासरण की क्रिया बाहर की ओर होती है, अर्थात बाहर की ओर का मतलब यहाँ पर ये हुआ, जब परासरण की क्रिया किसी पदार्थ में बाहर की ओर होगी, यानी कि किसी पदार्थ से विलायक के अणु बाहर निकल जाते हैं, तो उसे हम लोग बाह्य परासरण कहते हैं। जैसे जब हम नमक के घोल में या चीनी के घोल में, ठीक है, यहाँ पर हमने नमक ले रखा है, इसका उदाहरण दूसरा भी हो सकता है चीनी के घोल में। जब हम नमक के घोल में अंगूर डालते हैं, क्या डालते हैं, अंगूर डालते हैं, तो कुछ समय बाद अंगूर क्या होते हैं, ऑटोमेटिक पिचक जाते हैं। तो इसके पीछे भी एक साइंस छुपी है। क्या है कि अंगूर के अंदर आपने देखा होगा कि अंगूर, अंगूर जो होता है उसमें एक भी पानी जैसा तरल पदार्थ भरा होता है, ठीक है, बिल्कुल पानी जैसा होता है। तो अब नमक का आपने विलयन लिया तो नमक का विलयन कैसा होगा, घोल होगा, गाढ़ा होगा, तो उसकी सांद्रता ज़्यादा होगी। अंगूर की सांद्रता कम होती है, अंगूर, अंगूर की नहीं, अंगूर के अंदर भरे तरल पदार्थ की सांद्रता कम होती है, क्योंकि अंगूर के अंदर भरे तरल पदार्थ की मात्रा, यानी कि यहाँ पर मात्रा ना कहकर आप बोलेंगे सांद्रता, सांद्रता नमक के घोल की अपेक्षा कम होती है, इसीलिए अंगूर से क्या होता है, कम होती है। तो आप जानते हैं कम से ज़्यादा की ओर विलायक कण जाते हैं। तो अंगूर की सांद्र, अंगूर के रस के या अंगूर के तरल पदार्थ की मात्रा कम है, सांद्रता कम है, तो अंगूर से जल का यानी विलायक के अणु निकल कर कहाँ जाएँगे, पात्र में आ जाएँगे, जिससे अंगूर क्या होगा, पिचक जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे पिचकता है। तो एक बीकर लिया हमने, बीकर में हमने क्या डाल रखा है, नमक का घोल डाल रखा है और इसमें हम कुछ अंगूर डाल रखे हैं। कुछ समय बाद हम क्या देखते हैं कि इसमें बाह्य परासरण की क्रिया हो जाती है। कैसे हो जाती है बाह्य परासरण की क्रिया? क्योंकि अंगूर के अंदर जो तरल पदार्थ है इसकी सांद्रता इस वाले पदार्थ की अपेक्षा कम होती है। तो क्या होगा, अंगूर से कुछ मतलब अंगूर से जो विलायक के अणु होते हैं वो बाहर निकलने लगते हैं और फलस्वरूप क्या होता है, अंगूर ऑटोमेटिक पिचक जाता है। तो I hope यहाँ पर हमने दो टॉपिक आप लोगों के आज क्लियर किए। पहला टॉपिक आपका मूल अंश यानी कि मूल प्रवास था और दूसरा टॉपिक आपका परासरण था। दोनों टॉपिक आपके क्लियर किए और आप इस वीडियो को देखिए, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।